नमस्ते स्टूडिंस, मैं तुरंजीत फॉर्स्ट इन ख्लास के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करती हूँ आज हम सीखेंगे कि फ्रांस समिधानिक समराज के रूप में कैसे कारे कर रहा था इसले वीडियो में हमने चर्चा की थी कि फ्रांस की दाजा बनाने में फ्रांसिसी करांती का परिणाम कैसा हुआ था कि समराज पूरी शक्ती नहीं रख सकेगा आज हम जिन विश्यों पर ध्यान केंद्रित करेंगे वे हैं फ्रांस ने कौन सा एक समिधानिक राज कंत्र बनाया था 1931 के समिधान के तहट राधितिक फ्रणाली क्या थी समिधान में क्या सभी कुछ शामिल किया गया था नाशनल असेमली 1798 में बनाई गय थी और राजाद्वारा, राजशासी की शक्तियों को سीमिध करने का निर्णे लेते ही उन्होंने समिधान पर काम करना शुरू कर दिया था 1791 में समिधान का मसौधा आखिरकार पूरा हुआ और इसका सीधा मुख्य उदेशय समराठ की शक्तियों को सीमिध करना था इन शक्तियों को अब एक व्यक्ति के हाथों में केंदित नहीं किया गया था, वे अब अलग हो गए थे और विभिन संस्थानों इनके विध्याई, कारेकारी और न्याय पालिका को सौपा गया था इसी ने फ्रांस को एक समयथानिक समराद बनाया, 1970 के एक समयथान ने नाशनल असेम्बली में कानून बनाने की शक्ति नहित की, जिससे अप्रत्यक शुरूप से चुना गया था अब हम सीखेंगे कि नाशनल असेम्बली का चुनाव आखे कैसे हुआ आबादी में दो प्रकार के नागरिक थे, एक जागरूप नागरिक थे और केवल उन्हें वोट देने का अधिकार था ये केवल ऐसे पुरुष थे जो 25 वर्ष से अधिकायू के थे, जिन्होंने एक मजदूर के, मजदूरी के कम से कम, तीन दिनों के बराबर तरों का भुक्तान किया था ये सक्रिय नागरिक 28 मिलियन की आबादी के लगबग 4 मिलियन थे शेश पुर्षों और महिलाओं को निश्क्रिय नागरिक के रूप में वर्गी कृत किया गया था जिनके पास वोट देने का अधिकार नहीं था फिर इन जागरुप नागरिकों ने निर्वाचकों को चुना, जिनकी संख्या 4 मिलियन में से लगबग 50,000 थी और फिर इन मतदाताओं ने एक राश्चे सभा के लिये मतदान किया जिसमें 745 सदस्यों का गठन किया गया था और जिसमें राजा और मंत्रियों दोनों को नियंतरित करने की शक्ती थी हर कोई केवल मतदाता और विधान सभा का सदस्य नहीं हो सकता है जो करदाताओं के उच्चितम वर्ग से संभन्दित है अब जब हम जानते हैं कि सभी मतदान कर सकते हैं और समिधान का पदानुक्रम आईए जानते हैं कि समिधान में सभी को क्या शामिल किया गया था समिधान मनुष्य और नागरिक के अधिकारों की घोशना के साथ चुरूआ जीवन के अधिकार, बोलने की स्वतंत्रता, राय की स्वतंत्रता और कानून के समक्ष समानता जैसे अधिकार प्राकर्टिक और अक्षम अधिकारों की रूप में स्थापित किये गए थे ये अधिकार जन्द से प्रतेक मनुष्य के थे और उसे दूर नहीं ले जा जा सकता था प्रतेक नागरी के प्राकरतिक अधिकारों की रक्षा करना राज्य का कटव्य था ये हम सभी को फ्रांस में समिधानिक समराथ और 1791 के समिधान की बारे में जानना है तो आज की क्लास में इतना ही आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें